Good morning my dear students. हमने पहले जो प्रॉपर्टी कर रहे थे हम मटेरियल की, उसमें हमने क्या क्या कर लिया? डेंसिटी, ठीक है, और ट्रांसपेरेंसी की ट्रांस ऑब्जेक्ट ट्रांसपेरेंट है या नहीं, वो डेंसिटी मतलब उसकी पानी में वो डूबता है, सिंक होता है या वो फ्लोट होता है, ठीक है, ये चीज़ें हैं जो हमने कर ली हैं। अब हम उसके और चीज़ों के एक और प्रॉपर्टी है उसकी, टू प्रॉपर्टीज़ जिसके बारे में आज हम वाले लेक्चर में हम करने वाले हैं। That is one is the physical state, मतलब जो उसकी स्टेट है वो दिखने में कैसा है, ठीक है। वी हैव सीन दैट, हमने देखा है वाटर एग्जिस्ट, वाटर जो है तीन तरह से होता है, आपने देखा होगा। जब आप वाटर की आइस बना देते हो तो वो सॉलिड हो जाता है, और जब आप उसको ड्रिंक मतलब पानी जो पीने वाला होता है वो कैसा होता है, लिक्विड, ठीक है, जिस भी कंटेनर में डालोगे उसी की वो शेप ले लेता है, ठीक है, तो वो उस शेप का होता है। इसी तरह से हमारे पास एक होता है, जब आप देखते हैं कि आप वाटर को बॉयल कर रहे हैं, वाटर गर्म कर रहे हैं, तो स्टीम मतलब भाप बन के वो ऊपर जा रहा होता है, वो क्या होता है, वाटर वेपर, ठीक है। So the water we drink is the liquid, जो वाटर हम पीते हैं वो क्या होता है, वो होता है लिक्विड, ठीक है। And state of water, state of water क्या है, liquid. When we boil, when we boil water, जब हम वाटर को बॉयल करते हैं तो वो क्या हो जाता है, वो वेपर मतलब उसकी भाप बनके ऊपर की तरफ उड़ने लग जाती है। So the steam, steam is the, तो स्टीम क्या है, steam is the gaseous state of water. जो स्टीम है, जो भाप है, वो कौन सी स्टेट है, वो है गैसियस स्टेट ऑफ वाटर, ठीक है, गैस वाली स्टेट है। व्हेन वी फ्रीज, जब हम वाटर को जमा देते हैं अपनी आइस क्यूब के अंदर, तो वो क्या बन जाता है, सॉलिड, ठीक है। तो बहुत सारे सब्सटेंस हैं जो सॉलिड भी होते हैं, लिक्विड भी होते हैं, गैस भी होते हैं, ठीक है। So these are known are the three physical state, solid, liquid and gas. इनको हम बोलते हैं physical state of the matter, कि वो उसकी फिजिकल मतलब वो दिखने में कैसा है, ठीक है। Let us learn some more about these state. चलो अब इनके बारे में हम कुछ और बातें भी पढ़ते हैं।
Solid state. In the solid state the particle are tightly packed. जब हम सॉलिड स्टेट की बात करते हैं तो क्या होता है, उसके अंदर जो उसके पार्टिकल्स हैं, मतलब जो उसके छोटे छोटे कण से, जो एटम से वो चीज़ बनी हुई है, वो सब क्या होते हैं, आपस में टाइटली, टाइट से पैक होते हैं, इसीलिए वो क्या होती है, सॉलिड, वरना वो बिखर जाएगी। There is very little space, उनके बीच में बहुत कम स्पेस होता है। स्ट्रॉन्ग अट्रैक्टिव फोर्स, मतलब एक पार्टिकल दूसरे पार्टिकल को अपनी तरफ खींचता है, ठीक है, फोर्स के साथ, जिसको हम बोलते हैं स्ट्रॉन्ग अट्रैक्टिव, आकर्षण, आकर्षित फोर्स होती है जो बहुत स्ट्रॉन्ग होती है, ठीक है, जो कि उन पार्टिकल्स को एक साथ बांध के रखता है। इसीलिए वो क्या रहते हैं, जिस शेप में हैं उसी शेप में बंधे हुए रहते हैं। The particle are thus fixed, जो पार्टिकल हैं वो फिक्स एट देयर प्लेस, अपनी जगह पर फिक्स रहते हैं। They can, और वे क्या कर सकते हैं, vibrate about their fixed position, मतलब जो भी हलचल होती है पार्टिकल्स के अंदर वो अपनी अपनी जगह पे थोड़ा थोड़ा हिल लेते हैं, ठीक है, पर वो अपनी शेप को चेंज नहीं करते। जो उनकी शेप है और जितनी उन्होंने जगह को घेरा हुआ है, वॉल्यूम है, वो फिक्स रहेगी। जैसे कि आइस, ईट, ब्रिक, वुड, लकड़ी का कोई टुकड़ा है, एप्पल है, ग्लास है, ये आपने जैसे रख दिए ये अपनी उसी स्टेट में रहने वाले हैं। ये क्या होने वाले, मेल्ट तो होने वाले नहीं है, ठीक है, मतलब या कोई आइस, तो अगर आइस है उसको अगर आप आइस वाले टेम्परेचर पे रखोगे वो आइस ही रहेगी। वो अलग चीज़ है कि वो थोड़ी देर बाद मेल्ट हो जाएगी, ठीक है। पर जो ब्रिक है, ईंट है, लकड़ी है, वो कैसे रहती है, दे आर ऑलवेज सॉलिड, वो हमेशा सॉलिड ही रहती है। लिक्विड स्टेट, लिक्विड मतलब जो कैसी होती है, तरल, तरल सब, तरल पदार्थ, लिक्विड स्टेट, तरल चीज़ों को हम क्या बोलते हैं, जैसे वाटर, ऑयल आपका है ना, मिल्क, जूस, ये सब क्या है, these all are the liquid. जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है लिक्विड में जो चीज़ें होती हैं उनके बीच में जो ये पार्टिकल्स हैं, देखो ये दिखाए हुए हैं, सॉलिड वाले में कैसे होता है, इस तरह से फिक्स होते हैं पार्टिकल, लिक्विड में थोड़ा स्पेस होता है क्योंकि उनके बीच में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कम होता है, ठीक है, एंड वो मूव अपार्ट, वो एक दूसरे से थोड़ा दूर मूव करते रहते हैं और जितनी जगह उनको मिलती है वो उतनी जगह में फैल जाते हैं। जैसे कि अगर ऑयल गिर गया आपसे, मिल्क गिर गया या वाटर गिर गया तो क्या करते हैं वो फैल जाते हैं। ठीक है? तो this allow the liquid to flow इसीलिए जो लिक्विड है वो क्या करता है? बहता है, फ्लो करता है। Liquid do have definite volume liquid क्या होती है? डेफिनेट वॉल्यूम होती है बट नॉट डेफिनेट शेप मतलब एक लीटर पानी है तो वो एक लीटर पानी ही रहने वाला है, लेकिन उसकी कोई शेप नहीं होगी। उसको आपने फ्लोर पे डाल दिया तो वो फैल जाएगा, उसको ग्लास में डाल दिया तो वो ग्लास की शेप ले लेगा। ठीक है, लिक्विड की वॉल्यूम स्पेसिफिक होती है पर शेप नहीं। A liquid thus takes the shape of container. Liquid किसकी शेप ले लेता है? कंटेनर की, जिसमें हम उसको पोर करते हैं, डालते हैं। Some example of liquid state: water, milk, juice, petrol, olive oil, mustard oil, refined oil, ये सब क्या है? These all are the liquid. Gaseous state. In a gas the particle are loosely packed. अब जो गैस है आपकी, कहीं पे आपने मतलब बैलून के अंदर आपने देखा है क्या होती है? गैस, हवा भरी होती है ना। जब एकदम से उस पर पिंच लगती है तो कितनी जल्दी विद इन अ सेकेंड से भी पहले सारी जो हवा है वो बाहर निकल जाती है। ठीक है, तो मतलब उसके पार्टिकल कितनी फास्ट मूव करते हैं क्योंकि उनके बीच में अट्रैक्शन बहुत कम है। देखो ये कितनी दूर दूर है इस कंटेनर के अंदर, जो गैस वाला कंटेनर है। ठीक है, सो इसीलिए वो जितनी जगह उनको मिलेगी उतनी जगह में वो फैल जाते हैं। The particle in gaseous state move very quickly, है ना। आपके बैलून में आपने एक पिन लगाई या आप खेल रहे हो और वो कहीं पे लग गया तो उसमें से जो हवा है, वो जो गैस है वो कितनी जल्दी बाहर निकल जाती है, तो वो बहुत क्विकली मूव करती है gas. And constantly change their position, और वो अपनी पोजीशन चेंज करती रहती है। Thus gas have neither definite shape, gas की ना तो कोई शेप होती है ना कोई वॉल्यूम होती है। अब बैलून के अंदर आपने उसको फिक्स करके रख लिया, लेकिन जब बैलून फूटा तो वो जो बाहर वाली गैस है, बाहर आपके रूम में भी हवा है, बाहर एटमॉस्फेयर में भी हवा है, उसके साथ क्या हो जाएगी? मिक्स हो जाएगी। तो ना तो उसकी कोई शेप है और ना ही उसकी कोई वॉल्यूम है कि वो कितनी है, एक लीटर है, दो लीटर है, कोई वॉल्यूम नहीं है। सम एग्जाम्पल ऑफ मटेरियल जैसे air, oxygen, nitrogen, carbon dioxide, ये सब क्या है? एग्जाम्पल ऑफ गैस।
तो ये सॉलिड लिक्विड के डिफरेंस है। शेप किसकी होती है? सॉलिड की होती है। लिक्विड की कोई शेप नहीं होती, वो कंटेनर की शेप ले लेता है। ग्लास में डालोगे ग्लास जैसा, गैस की तो कोई भी शेप नहीं होती है। वॉल्यूम, डेफिनेट वॉल्यूम होती है सॉलिड की, मतलब आपने उसको जितनी जगह में, जितनी जगह उसने ले रखी है वो उतनी जगह लेगा, ठीक है। लेकिन लिक्विड की डेफिनेट वॉल्यूम होती है। एक लीटर पानी अगर ग्लास में डाला, उस एक लीटर पानी को आपने टब में डाल दिया तो वो एक लीटर पानी ही रहने वाला है, पर गैस नहीं। गैस तो ज़्यादा होती है, मतलब वो तो मिक्स हो जाती है। पार्टिकल जो है वो किसमें टाइटली पैक्ड होते हैं? वो होते हैं सॉलिड में। लिक्विड में कम, लेस टाइटली पैक्ड होते हैं और गैस में लूजली, बिल्कुल दूर दूर। सबसे ज़्यादा अट्रैक्शन किसमें होगा? जो सबसे ज़्यादा मतलब बंद के रहेगा एक दूसरे के साथ, एक दूसरे के साथ आपका, आपके फ्रेंड के साथ सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बॉन्ड है, और जिससे आप बिल्कुल बात नहीं करते हो उसके साथ गैस की तरह है, मतलब वीक अट्रैक्शन, मतलब आप उससे दूर ही रहते हो, बहुत दूर, ठीक है। तो इसी तरह जो आपका अच्छा दोस्त है उसके साथ आपका स्ट्रॉन्ग अट्रैक्शन है। तो सॉलिड में सब particles are best friend, liquid में वीक होता है थोड़ा, किससे? सॉलिड से वीक होता है और गैस से स्ट्रॉन्ग होता है। मतलब आपका वो वाला फ्रेंड जिससे आप कभी-कभी बात करते हो, नॉट बेस्ट फ्रेंड, ठीक है। तो लिक्विड वाले पार्टिकल्स वो होते हैं जो कभी-कभी बात करते हैं, हमेशा नहीं। गैस में पार्टिकल्स जो है वो आपस में बात नहीं करते, वो हमेशा दूर दूर रहते हैं, इसीलिए उनके बीच में जो अट्रैक्शन है वो भी कैसा है? वीक, ठीक है। स्पेस कितनी होती है? कम होती है सॉलिड के बीच में। जैसे आप बेस्ट फ्रेंड हो, आपको एक सीट पे आप तीन भी बैठ जाओगे, आप चार भी बैठ जाओगे, मतलब नहीं हम तो इतने ही बैठ जाएंगे, हम तो सब इकट्ठे ही बैठेंगे अगर टीचर ने, टीचर नहीं देख रहा है तो, है ना। और लिक्विड में क्या होता है, थोड़ी स्पेस होती है उनके बीच में, है ना। मतलब आप जो आपका ठीक ठीक फ्रेंड है उसके साथ आप बहुत सारे नहीं बैठोगे, कम कम बैठोगे। और लार्ज गैस में बहुत ज़्यादा स्पेस होती है। अगर आपको किसी ऐसे बच्चे के साथ बिठा दिया जो आपका फ्रेंड नहीं है, तो आप बेंच के उस कोने में बैठोगे, वो बेंच के उस कोने में बैठेगा, उनके बीच में स्पेस क्या होगी, बहुत ज़्यादा होने वाली। मूवमेंट ऑफ पार्टिकल, पार्टिकल की मूवमेंट जो है वो फिक्स होती है सॉलिड के अंदर अपनी अपनी जगह पे ही, ठीक है। लिक्विड में भी कांस्टेंट होती है, एक मोशन मतलब जिस जहाँ पे उनको डाला है उसके हिसाब से वो मूव करते हैं। और गैस वाले जो पार्टिकल्स हैं वो फ्रीली, जैसे गैस क्या है, एक जगह से दूसरी जगह तुरंत फैल जाती है, ठीक है। तो गैस जो है वो आराम से और जल्दी कहीं पर भी मूव करती है।
अब एक छोटी छोटी प्रॉपर्टी रह गई है conductivity metal are generally good conductor of heat and electricity जो मेटल होते हैं, वो क्या होते हैं? Good conductor of heat heat के अच्छे कंडक्टर मतलब जैसे कि जो बर्तन अच्छे, अच्छी तरह से हीट पकड़ सकते हैं, गर्म हो सकते हैं, उन्हीं में खाना पकाया जाता है तो वो क्या है? कंडक्टिविटी है उसकी। और इलेक्ट्रिसिटी मतलब जिस तार, जैसे कॉपर की वायर होती है, तार किसकी बनी होती है? कॉपर की वायर की मेटल की बनी होती है, कॉपर मेटल की, ठीक है? तो उसमें से क्या होता है? अच्छे से इलेक्ट्रिसिटी पास हो सकती है। लेकिन आपने अगर प्लास्टिक की वायर लगा दी तो उससे तो एक जगह से दूसरी जगह आपका फ़ैन तो नहीं चलेगा। आपने स्विच ऑन किया और आपने प्लास्टिक की वायर लगाई हुई है, ठीक है? तो तो फ़ैन नहीं चलेगा। तो इसीलिए गुड कंडक्टर कौन से हैं? जिन, जो गर्म हो जाते हैं या जिनमें से इलेक्ट्रिसिटी पास करती है। कुकिंग वेसल, खाना बनाने वाले बर्तन जो मेटल हैं, they are good conductor of heat. जो आपके इलेक्ट्रिक वायर हैं, तार हैं, आर मेड ऑफ मेटल, जैसे कि कॉपर और एल्यूमिनियम, ठीक है। अब जो लकड़ी है, क्या बोलते हैं, हमेशा ऐसे बोलते हैं ना कि जो लकड़ी लकड़ी है उससे क्या होगा, आपको करंट नहीं लगेगा, है ना। आप प्लास्टिक के उस पर प्लास्टिक से भी आपको करंट नहीं लगेगा। तो बिकॉज़ क्योंकि ये चीज़ें क्या होती हैं, बैड कंडक्टर, इनमें से इलेक्ट्रिसिटी और हीट पास नहीं करती है, ठीक है। इसीलिए जो कुकिंग वेसल्स वेसल होते हैं, हमारे बर्तन होते हैं, उनके हैंडल प्लास्टिक के होते हैं, ठीक है, या लकड़ी के होते हैं, या लकड़ी के होते हैं, लकड़ी के होते हैं। Similarly the switch, the switch जो सिमिलरली द स्विच जो हमारे लकड़ी, जो स्विच बोर्ड होते हैं, वो देखो, जो हमारे स्विच बोर्ड हैं, अगर जो हमारे स्विच बोर्ड हैं और जो इलेक्ट्रिक का जो सामान होता है वो लकड़ी का या प्लास्टिक का होता है, ठीक है, ताकि क्या हो, ताकि हमें करंट ना लगे, ठीक है, करंट ना लगे, बॉडी ऑफ इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट, ताकि आप जब उसको ऑन करो स्विच को, आपको करंट ना लगे। Similarly are made up of plastic, ठीक है, ऐसे ही ताकि हमें इलेक्ट्रिक शॉक ना लगे। दिस प्रिवेंट अस, ये हमें रोकती है करंट लगने से। Thus we can also classify material on the basis of their ability, मतलब उसमें से हीट और इलेक्ट्रिसिटी पास होती है, उसके बेस पे भी हम उसको क्लासिफाई कर सकते हैं कि किसमें से हीट पास होती है और किसमें से नहीं।
एक और प्रॉपर्टी है मेलिएबिलिटी मतलब आपने देखा है लोहे की पतली पतली शीट भी होती है, एक मोटी डंड रॉड भी होती है लोहे की, है ना? क्यों? क्योंकि जब आप उससे हथौड़ा मारते हैं तो उसकी पतली पतली शीट भी बन जाती है। तो वो बनने का एल्यूमिनियम की भी रॉड भी होती है और पतली पतली शीट भी होती है। क्यों होती हैं? क्योंकि ये चीज़ें जो हैमर मारने से रॉड से शीट बन जाती है, पेज की तरह शीट बन जाते हैं, वो चीज़ें क्या होती हैं? मेलिएबल, ठीक है। They can beaten into thin sheet, उनको पीटा जाता है थिन शीट बनाने के लिए विद हैमर, हैमर के साथ। Malleability is the property, malleability वो प्रॉपर्टी है विच अलाउज द मेटल, जो मेटल को अलाउ करती है कि हैमर के साथ उसको एक पतली शीट बना दे, ठीक है। A piece of aluminium metal turn, मतलब एल्यूमिनियम का जो मेटल है, रॉड है, वो थिन शीट बन जाएगी विदाउट, उसको तोड़ना नहीं पड़ेगा, वो टूटेगी नहीं, पाउडर नहीं होएगी, वो पतली सी एक परत बन जाएगी उसकी। सिल्वर गोल्ड भी क्या है, मेलिएबल, वो भी हम बिल्कुल उनको बारीक से बारीक बना सकते हैं, ठीक है। फिर आता है हमारे पास डक्टाइल। मेटल क्या होते हैं? डक्टाइल, मतलब उनका हम वायर बना सकते हैं। जिन सब्सटेंस, जिन मेटल से हम वायर बना सकते हैं, जैसे कॉपर का वायर, गोल्ड का वायर, एल्यूमिनियम का वायर, वो चीज़ें क्या होती हैं? डक्टाइल। जिन चीज़ों को हम वायर बना सकते हैं वो होती हैं डक्टाइल, और जिनका हम शीट बना सकते हैं वो होती हैं मेलिएबल, ठीक है। Tungsten metal is use to make wire. आपका जो इलेक्ट्रिक बल्ब है उसके अंदर एक वायर लग, वायर लगी होती है, जो पुराने बल्ब आते थे ना, अब तो हम सब एलईडी यूज़ करते हैं, उसके अंदर एक वायर लगी होती है जो हिलती रहती थी, जो लाइट के टाइम पे जलती है, वो क्या है, सबसे ज़्यादा डक्टाइल है, ठीक है। वो मेनली हम इलेक्ट्रिक बल्ब बनाने के लिए यूज़ करते हैं। गोल्ड और सिल्वर के भी तार बनते हैं। एक्टिविटी है, इसमें आपको देखना है कि जो सैंड है वो सॉलिड है या नहीं, ठीक है, उसमें से लाइट पास होती है या नहीं, वाटर में मिलेगा या नहीं, ठीक है, उसमें से करंट पास होगा या नहीं। अब सैंड तो मेटल नहीं है, वो तो हैमर मारने से क्या होगा, वो तो पहले ही पाउडर फॉर्म में है, ठीक है, और वो सॉफ्ट है या हार्ड है पता ही नहीं लगता है सैंड का, तो ऐसे ही सॉल्ट का। तो ये आपको wheat wheat chaff, oil, water, iron filling, saw dust, ये आपको दिए हुए हैं, इनमें आपको बताना है इनकी स्टेट क्या होती है, ठीक है। ये टेबल आपको अपने आप कंप्लीट करना है। एक्टिविटी।
ठीक है, अभी चैप्टर हो गया है आपका, ठीक है, फिर हम इसके क्वेश्चन आंसर करेंगे। ओके, थैंक यू बच्चों।